नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर बता रहे हैं, इस साल के अंत तक आपको एक बार अच्छी तेजी देखने को मिलेगी, मतलब एक बाउंस बैक मार्केट करता हुआ देखने को मिलेगा। और 10 दिन का समय बचा है और आपको पता है ज़्यादा ट्रेडिंग सेशन बचे नहीं है, तो ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है और बहुत ही फैक्ट्स के साथ मैं आपको ये बताने वाला हूँ। चाहे वो क्रिसमस का समय हो या फिर न्यू ईयर से पहले, जब भी देखिएगा एक बार मार्केट में एक अच्छा बाउंस बैक इस साल के अंत तक देखने को मिलेगा। तो ये जो अपडेट आ रही है वो बिजनेस स्टैंडर्ड पे जाके पहले तो आप पढ़ सकते हैं, अपडेट आपको और कहीं नहीं मिलेगा, यूट्यूब चैनल्स पे भी नहीं मिलेगा, तो आप इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिएगा, जब 7 दिसंबर को कॉन्फ्रेंस चल रही थी आरबीआई की, तो आरबीआई ने कहा था लिक्विडिटी इशू आएंगे, बट देखिएगा लिक्विडिटी इशू जब जब आएंगे तो हम मार्केट में कैश इंजेक्शन देंगे। ये उन्होंने बहुत ही अच्छा कमिटमेंट कहा था और ये उन्होंने किया भी है। और उनका ये भरोसा है कि 20 दिसंबर के बाद से जो लिक्विडिटी इशू है वो थोड़े से देखिएगा बेहतर हो जाएंगे। मतलब पहले से जो लिक्विडिटी इशू आ रहे हैं आ, रेट हाइक करने के बाद वो थोड़े से बेहतर होते हुए देखने को मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं कि लिक्विडिटी देखिएगा जो स्लिप हो गई है वो इनटू डेफिसिट में हो गई है। और आरबीआई देखिएगा इस पर्टिकुलर 3 टू 4 5 डेज में अगर आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा पैसा मार्केट में लगा चुका है, लिक्विडिटी इंजेक्ट कर चुका है। तो आप देखेंगे यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से क्लियरिटी में मैं आपको समझाऊंगा कि दिसंबर 16 से पहले अगर आप देखेंगे तो RBI had observed funds from the bank every day this month with the average absorption of 1.5 trillion rupees. तो आप देखिएगा दिसंबर 16 से पहले बहुत ही ऑब्जर्व करे हैं फंड, किसने करे हैं? आरबीआई ने करे हैं। लेकिन आपको पता है liquidity in the banking system has slipped into deficit. आपको पता है for the first time in 3 weeks, 3 हफ्ते में पहली बार ऐसा हुआ है कि जो लिक्विडिटी है बैंकिंग सिस्टम की वो पूरी तरीके से डेफिसिट में चली गई है। To borrow the largest quantum of fund from the RBI in around month and a half. तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे the key catalyst for the sudden tightening in the liquidity was due to outflow on the account of advance tax payment. यानी कि जो लिक्विडिटी के क्रंचेस आए हैं वो केवल और केवल बैंकिंग सिस्टम में एडवांस टैक्स पेमेंट के कारण आए हैं, which is occur toward the end of the quarter. Analysis also cited other factors such as currency leakage and possible intervention by the RBI. पहला देखिएगा फैक्ट क्या है एडवांस टैक्स पेमेंट के वजह से लिक्विडिटी के इशू आए हैं, जिसके कारण मार्केट में प्रेशर देखने को मिला है। सेकेंड, आप देख सकते हैं करेंसी हमारी देखिएगा, जो मैंने आपको बहुत पहले से फैक्टर बता रहा हूं कि डॉलर इंडेक्स काफी गिरावट पे है, बट हमारी करेंसी लगातार डिप्रिशिएट हो रही है। थर्ड, आरबीआई को अपनी करेंसी को डिफेंड करने के लिए एक्सचेंज मार्केट में हस्तक्षेप करना पड़ रहा है, इंटरवेंशन करना पड़ रहा है, इसलिए लिक्विडिटी के इशू आए हैं। अब आगे अगर आप देखेंगे तो इसके बाद according to the RBI data the central bank, देखिएगा सेंट्रल बैंक ने क्या करा है, दिसंबर 16 को करे थे चालीस हजार करोड़ का इंजेक्शन दिया था बैंकिंग सिस्टम को। इसीलिए देखिएगा अभी अभी क्वालिटी आप ट्रेडिंग करते हो तो क्वालिटी चीज समझ में आएगी कि BankNifty अभी भी स्ट्रांग क्यों खड़ा है। इतनी निगेटिव चीजें आने के बाद भी 44,000 से केवल 1000 पॉइंट ही BankNifty खड़ा है और 43,000 के लेवल को होल्ड कर रहा है, जबकि आप देखेंगे उतना ही सेम टू सेम 800 से 900 पॉइंट आपका Nifty 50 भी गिरा है। तो आप देख सकते हैं BankNifty किस तरीके से बिल्कुल ताकत के साथ खड़ा है, चूंकि आरबीआई ने टाइम टू टाइम पर इंजेक्शन दिए हैं। और अगर आप देखेंगे ये अब तक का सबसे बड़ा इन्फ्यूजन था नवंबर 24 के बाद। The amount injected by central bank on December is the highest since October 30, the data showed. तो आप समझ सकते हैं एक अच्छा इंजेक्शन दिया। दूसरा इंजेक्शन आपको देखने को मिला, देखिएगा 17 दिसंबर को, फिर भी देखेंगे आपने 17 दिसंबर को अगर आपने देखा होगा तो चौबीस दो सौ बीस करोड़ का इंजेक्शन आपको यहाँ पे आरबीआई के थ्रू देखने को मिला। और तीसरा इंजेक्शन आपको देखने को मिला 21,000 करोड़ से भी ज्यादा का 18 दिसंबर को, जिसके बेसिस पे कल मार्केट ने काफी अच्छी शॉर्ट कवरिंग ली थी। और अगर आप देखेंगे RBI implies tighter liquidity condition in the banking system while an absorption of funds reflect surplus, surplus cash lying with the banks. तो आपको पता है काफी ऑब्जर्व किए गए थे फंड्स बैंकिंग सिस्टम से, इसीलिए लिक्विडिटी के क्राइसिस देखने को मिल रहे थे दिसंबर 16 से पहले। और उन्होंने ये भी बताया कि लिक्विडिटी के ये जो प्रॉब्लम है ये कब तक रहेंगे और कब ठीक हो जाएंगे। तो उन्होंने बताया कि लिक्विडिटी की जो कंडीशंस हैं वो are likely to remain tight till December 20, 20 दिसंबर तक ही लिक्विडिटी की कंडीशन काफी टाइट रहेंगी due to GST payment outflow. Towards the end of the month government expenditure tends to pick up which should result in improvement in the liquidity condition. तो यही आपके लिए बेस्ट पार्ट है कि 20 दिसंबर यानी कि आज के बाद से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिएगा जो गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर हैं इस महीने के अंत तक क्या हो जाएंगे, इंप्रूव होने लगेंगे, बढ़ने लगेंगे। और जैसे गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर करेगा लिक्विडिटी की जो इशू है वो बेटर हो जाएंगे और देन आफ्टर दैट एक जगह पर अगले आने वाले 10 दिनों में आपको मार्केट में तेजी देखने को मिलेगी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। आई गेस आपको देखिएगा पूरी तरीके से समझ आई होगी कि लिक्विडिटी के इशू के कारण भी देखिएगा मार्केट उस तरीके से देखिएगा पैनिक में नहीं आ रहा है जैसे कि पहले आ जाता था। और अब आने वाले 8 दिन या 4 दिन 5 दिन जो भी मार्केट देखिएगा ट्रेडिंग सेशंस रहेंगे उसमें एक अच्छा पिकअप देखने को मिल सकता है, मोमेंटम आते हुए देखने को मिल सकता है किसी भी एक दिन। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.